जय हिंद बच्चों, आज हम लोग इस लेक्चर के माध्यम से क्लास टेन Physics में पढ़ने जा रहे हैं गोलीय दर्पणों द्वारा प्रतिबिंब का बनना। तो चलिए आज हम लोग इस पर विस्तार से डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहली बात है कि जब हम लोग किसी भी आईने को लेकर अपना थूथना को देखते हैं, यानी अपने चेहरे को देखते हैं, तो हम जो होते हैं ना, उसको कहा जाता है बिंब कहा जाता है। जैसे मान लिया जाए कि इसका इमेज जो है आईने में बनता है, ये आईने में आपका बनता है इसका इमेज, जैसा कि आप देख रहे होंगे। तो यह जो है आपका बिंब कहलाया, और यह जो इमेज आपका बन रहा है, है ना, ये जो इमेज आपका पेन का बन रहा है उसको हम लोग प्रतिबिंब कहते हैं। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा आप लोग। एक क्या होता है, बिंब होता है, और दूसरा क्या होता है आपका प्रतिबिंब होता है। तो बिंब क्या होता है, वस्तु हो गया। ये बिंब कहने का मतलब हो गया कि कोई ऑब्जेक्ट हो गया, और प्रतिबिंब कहने का मतलब हो गया इमेज हो गया। इंग्लिश में हम लोग ये समझते हैं। अब देखा जाए कि अगर गोलीय दर्पण में प्रतिबिंब का बनना है तो गोलीय दर्पण के बारे में हम लोगों का थोड़ा जानकारी ठीक तरह से होनी चाहिए, सारी जानकारियाँ होनी चाहिए। तो सबसे पहले हम ये समझें कि आखिर जो प्रतिबिंब बनता है वो कैसा कैसा बन सकता है, किस तरह का बन सकता है। यहाँ तो जब आपका प्लेन मिरर था, कहने का मतलब सर्प समतल दर्पण था, जितना बड़ा आपका चेहरा होता था उतना ही बड़ा इसमें हमारा इमेज बनता था, है ना, इमेज हमारा यानी कि प्रतिबिंब हमारा बनता था। लेकिन गोलीय दर्पण के साथ ऐसा नहीं होता है। गोलीय दर्पण के साथ क्या होता है कि इसका जो प्रतिबिंब बनता है, प्रतिबिंब बनता है, ये तीन तरह का, तीन ची-, तीन दृष्टि से इसको देखा जा सकता है। सबसे पहले हम इसकी स्थिति के बारे में पता लगाते हैं, उसके बाद इसके साइज के बारे में पता लगाते हैं, और फिर उसके बाद इसके प्रकृति के बारे में हम लोग पता लगाते हैं। प्रतिबिंब जो है किन किन बातों पर निर्भर करता है, स्थिति, साइज और प्रकृति पर। और यह जो आपका बिंब है, बिंब जो है, ये बिंब कहने का मतलब कोई भी वस्तु होता है, इसमें एक ही पोजीशन होता है, स्थिति, कि बिंब आपका कहाँ कहाँ रखा हुआ है। लेकिन प्रतिबिंब जो बनता है तो प्रतिबिंब कहाँ पे बना, कैसा साइज का बना, किस प्रकृति का बना, ये सारे चीज़ का हम लोग यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग ये जान लें कि भैया यह स्थिति क्या-क्या होती है।
स्थिति के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो स्थिति जो होती है कि कोई भी गोलीय दर्पण ले लीजिए, कोई भी गोलीय दर्पण में हम जान रहे हैं कि ये फोकस होता है, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर यानी वक्रता केंद्र होता है, और ये वक्रता केंद्र से परे तीन पोजीशन है। ये पोजीशन वक्रता केंद्र के इधर अगर है तो ये हम कहेंगे सी के परे, सी के परे कहेंगे। उसके बाद अगर आपका प्रतिबिंब कहाँ पे बनता है, सी पर बनता है, तो यहाँ पर हम कहेंगे सी पर प्रतिबिंब बनता है। और उसके बाद अगर फोकस पे बनता है प्रतिबिंब तो कहेंगे एफ पर प्रतिबिंब बनता है। और इसके बीच में अगर प्रतिबिंब बन जाए तो हम इसको कहते हैं सी तथा एफ के बीच है प्रतिबिंब आपका, ठीक है। उसके बाद अगर इसके बीच प्रतिबिंब बन जाए तो यहाँ पर हम कहेंगे कि एफ तथा पी के बीच है आपका प्रतिबिंब। उसके बाद अगर हमारा प्रतिबिंब इधर बनता है, इधर बन जाए, तो ऐसी स्थिति में हम लोग क्या कहेंगे कि यह जो प्रतिबिंब है आपका, अम, इ-, अ, प-, यह जो प्रतिबिंब है दर्पण के दूसरे साइड में बनता है। द-, दर्पण के किस साइड में बनता है, दूसरे साइड में बनता है। ये तो हो गया आपका स्थिति। यही स्थिति जो है आपका बिंब के साथ भी होता है। जो स्थिति ये बिंब के साथ होता है वही स्थिति आपका प्रतिबिंब के साथ होता है। बिंब का साइज भाई नहीं बदल सकता है, जिस साइज का है ये उसी साइज का ये हमेशा के लिए रहेगा, इसका साइज हमारा चेंज नहीं हो सकता है। इसके बाद जो है अगर बिंब प्रतिबिंब की साइज देखा जाए तो इसका साइज बड़ा होता है या छोटा होता है या बराबर होता है। साइज जो होता है तीन तरह का हो सकता है। इसका कैसा हो सकता है, बड़ा हो सकता है जिसको हम लोग आवर्धित भी कहते हैं, आवर्धित कहते हैं। बड़ा हो सकता है, छोटा हो सकता है या समान साइज का हो सकता है, यानी कि तीन स्थिति उत्पन्न होती है साइज के लिए। और प्रकृति के बारे में कहा जाए कि प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी है, ये पहला पोजीशन, दूसरा चीज़ सीखे, और तीसरा चीज़ जो है प्रकृति जो है हमारा नेचर उसका कैसा है, तो उसका नेचर दो तरह का होता है, एक आभासी होता है, एक आभासी होता है जिसको हम लोग काल्पनिक भी कहते हैं, काल्पनिक भी कहते हैं। और दूसरा जो होता है ये वास्तविक होता है, वास्तविक होता है। अब हम लोग जैसे जैसे इमेज बनाएंगे वैसे वैसे हम इसको डिस्कस भी करते चले जाएंगे कि कहाँ आभासी प्रतिबिंब बना, कहाँ वास्तविक प्रतिबिंब बना। अब वस्तु तो हमेशा हमारा वास्तविक ही होता है।
तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना बहुत ही ज़रूरी है। इस चीज़ को निश्चित रूप से अपने कॉपी में आप लिख लें, यहीं पर वीडियो को रोकें और उसके बाद इसको लिख लें। जैसा कि बोर्ड पर दिख रहा है एक इमेज और इसमें सारणी 10.1 आप अपने बुक में भी देख सकते हैं जो कि पेज नंबर 181 में है। तो इसमें किसी अवतल दर्पण द्वारा बिंब के विभिन्न स्थिति के लिए बने प्रतिबिंब इसमें दिया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे कि बिंब की स्थिति, प्रतिबिंब की स्थिति और प्रतिबिंब का साइज क्या होता है और प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होती है। जैसा कि इसमें हम एक एग्जाम्पल लेते हैं पहला ही, और ये आपका अवतल दर्पण के लिए है। अवतल दर्पण में अगर बिंब हमारा अनंत पे रखा जाए, जैसा कि पहला नंबर लिखा हुआ है, तो प्रतिबिंब हमारा फोकस पर बनता है और यह प्रतिबिंब का साइज अत्यधिक छोटा और बिंदु साइज होता है और यह प्रतिबिंब वास्तविक और उल्टा होता है। तो इसी तरह से आप जो है दूसरा नंबर सी के परे हो बिंब की स्थिति, सी पर हो बिंब की स्थिति, सी तथा एफ के बीच हो, एफ पर हो, पी तथा एफ के बीच हो। तो ये टेबल जो है अभी आप लिख लीजिए। इससे रिलेटेड सारे फिगर को हम लोग एक एक फिगर को बनाकर आने वाले कुछ समय के बाद हम लोग समझेंगे। इसको समझने से पहले, इसके फिगर को समझने से पहले हम लोग कुछ और चीज़ समझ लेते हैं। यहाँ पर हम लोग बनाने जा रहे हैं बिंब की स्थिति और प्रतिबिंब की स्थिति। तो यहाँ पर हमको सीखना पड़ेगा। ये आप अपने बुक में देखेंगे 10.2.2 में देखते हैं क्या कि किरण आरेख का उपयोग करके, किरण आरेख का, आरेख का उपयोग, उपयोग करके, है ना, आपको जानना है गोलीय दर्पणों द्वारा बने प्रतिबिंब का निरूपण। गोलीय दर्पण द्वारा, दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब का, प्रतिबिंब का निरूपण हम लोग को पढ़ना है। तो इसमें जो है यह आपके बुक में स्पष्ट दिया गया है, यही टॉपिक आपको पढ़ना है। तो इसमें क्या-क्या पढ़ना है, हम इसमें आपको हर एक लाइन के लिए डिस्कशन हम कर रहे हैं। आप जो है इसको ध्यान से समझिए, आप फिर जाके आप अपने बुक को पढ़िएगा। देखिए हमने जो बताया वो आपको मिला कि नहीं। इसमें क्या होता है कि सबसे पहले हम लोग समझे किरण आरेख।
किरण आरेख हम लोग कैसे लेते हैं। कोई भी वस्तु, जैसे मान लीजिए ये आपका क्या है, एक मार्कर है। तो मार्कर, ये जो मार्कर है आपका, देख रहे हैं ये मार्कर है, और इस मार्कर में कितने पॉइंट्स हैं, अनंत पॉइंट हैं। कितने पॉइंट हैं, अनंत पॉइंट है, बहुत सारे पॉइंट हैं। और यहाँ पर मान लीजिए एक दर्पण रखा हुआ है, यहाँ पर एक दर्पण रखा हुआ है, प्लेन दर्पण या गोलीय दर्पण, कोई भी दर्पण रखा हुआ है। तो इसके सामने एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है। तो इस ऑब्जेक्ट के किसी एक पॉइंट से जो है निकलने वाली रे जो है असंख्य होती है। क्या होती है? असंख्य होती है। ये सारी रे जो है क्या होता है कि दर्पण पे जाकर पड़ती है, दर्पण तक पहुंचती है। लेकिन एक बिंदु से असंख्य रे और इसमें असंख्य बिंदु हैं, बोलिए कितने सारे रे जो है चारों तरफ बिखरते हैं। तो इसमें इतने सारे रे को हमको नहीं लेना है, किसी दो रे को लेकर इसके प्रतिबिंब की स्थिति को हम लोग दर्शाते हैं। एक चीज बात समझ गए, क्या करना है, किसी दो रे को, इतने सारे रे में से किसी दो रे मान लीजिए ऐसे करके ले लिए एक रे और एक रे ऐसे करके ले लिए, और उसके बाद परावर्तन का नियम इसमें लगा दिए, और उसके बाद जो है ये रे जो है इसी तरह से परावर्तित हो गया, चूँकि ये अभिलंब के और जा रहा है तो अभिलंब पर ही मुड़ेगा, और ये जो है यहाँ पर जाके मिलती है, तो यहाँ पर इसका जो है इमेज हमको मिल जाता है। इमेज यहाँ पर, ये इमेज कहने का मतलब प्रतिबिंब हम मिल जाता है। तो सिर्फ दो गो रे को लेकर हम किसी भी ऑब्जेक्ट का यानी किसी भी बिंब का प्रतिबिंब को डिसाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पर ध्यान रखना है, पहली बात ये ध्यान रखना है कि किसी दो रे को ही हम लोग लेते हैं। अच्छा, और दूसरा बात इसमें आपको ध्यान रखना है कि जब हमारा किसी भी दर्पण पर समांतर रेखा गुजाती है, कैसी रेखा जाती है, समांतर रेखा, जो कि पिछले कक्षा में भी हम लोग, पिछले लेक्चर में भी हम लोग पढ़ चुके हैं। तो ये हमेशा फोकस से होकर गुजरती है। कहाँ से होकर गुजरती है? फोकस से होकर गुजरती है। तो हमेशा एक जो रे लेंगे, किरण आरेख जो लेंगे हम किसी भी दर्पण के लिए कैसा लेंगे, एक पैरेलल किरण आरेख लेंगे। जब पैरेलल जाती है तो वह फोकस से होकर गुजरती है। दूसरा पॉइंट ये याद रखना है, यानी कि यहाँ पर अगर समांतर किरण अगर हम लेते हैं तो यह किससे होकर गुजरती है, फोकस से होकर, है ना, गुजरती है। ओके, ये चीज याद रखिए, है ना। अब देखिए उल्टा इसका सोचिए, तीसरा नंबर उल्टा सोचिए। अगर कोई दर्पण है हमारा, और क्या हो गया कंडीशन कि इसके फोकस से होकर एक रे हमारा गई। कहाँ से गई? फोकस से होकर। तो फोकस से होने के बाद परावर्तित जब होगी यह किरण तो ये किरण जो है हमारा समांतर हो जाएगा। फोकस से होकर इस किरण, ये किरण जो है किधर गई? दर्पण पे पड़ी, तो ये क्या हो जाएगा आपका? समांतर हो जाएगा। उसी तरह से उत्तल दर्पण का भी कंडीशन आप देख लीजिए, इसका जो है अगर जो <clears throat> focus से होकर गुजरती है, जैसे रे हमारा इधर से आया तो इसका तो फोकस हमारा यहाँ पर होता है, काल्पनिक फोकस होता है, तो ये परावर्तन के बाद जो है इस तरह से इधर आकर मिल गुजरती है, समांतर हो जाती है। अगर मान लीजिए कि कोई रे आपका इस तरह से गया तो ये जैसे कि फोकस से होकर गुजरने वाली है, है ना, लगता है कि ये फोक आगे बढ़ जाएगी तो फोकस से होकर गुजरेगी, तो ये परावर्तन के बाद जो है किरण क्या हो जाती है, समांतर हो जाती है। तो यहाँ पर याद रखना है कि अगर फोकस से होकर कि, किरण आ, गुजरती है तो वह आपका कहाँ से होकर कैसे जाती है, समांतर होकर चले जाती हैं। इस चीज़ को भी याद रखिएगा आप लोग। और उसके बाद आपको याद रखना है उत्तल में <clears throat> अगर कोई भी किरण वक्रता केंद्र से गुजरती है, चौथा नंबर में आपको याद रखना है कि अगर किरण वक्रता केंद्र से गुजरती है, किरण वक्रता केंद्र से गुजरती है, गुजरती है तो परावर्तन के बाद, परावर्तन के बाद जो है वक्रता केंद्र से ही वापस जाती है, वक्रता केंद्र से ही, केंद्र से ही वापस, वक्रता केंद्र से ही होकर परावर्तित होती है, होकर परावर्तित होती है। इसको याद रखिए। अब देखिए इसको हम लोग समझते हैं कि जैसे देखिए कि कोई भी मिरर है, है ना, इस तरह से ये हालांकि अवतल ले लिए हैं, और यहाँ पर वक्रता केंद्र फोकस हो गया और ये वक्रता केंद्र हो गया। इस तरह से वक्रता केंद्र क्या होता है एक बार फिर से समझिएगा कि यह गोला का जहाँ केंद्र होता है वही हमारा वक्रता केंद्र होता है। अगर कोई किरण हमारा वक्रता केंद्र से गया तो ये वक्रता केंद्र से ही वापस आएगा। क्यों वापस आएगा इसको समझिए। वक्रता केंद्र से ही होकर अभिलंब हम लोग खींचते हैं। क्या खींचते हैं? अभिलंब हो खींचते हैं। इसको समझने का प्रयास कीजिएगा।
अब अभिलंब इस पे ही हमारा किरण जा रहा है, जा रहा है तो अभिलंब के साथ कितना डिग्री का कोण बना रहा है भैया, जीरो डिग्री का कोण बना रहा है। सोचिए कि अभिलंब भी इसी पे है और किरण भी इसी पर है, तो इसके साथ जीरो डिग्री का कोण बनाया, तो जीरो डिग्री कोण बनाकर ही यह वापस आएगा। तो इसीलिए जो किरण वक्रता केंद्र से जाती है तो वक्रता केंद्र से ही परावर्तित होती है। ये नियम आपको हेल्प करेगा इसके रे डायग्राम को बनाने में। किसी भी दर्पण में हमारा इमेज किस तरह से बनता है उसका जब हम किरण आलेख खींचेंगे वो यहाँ पर हमको मदद करेगा, ये चीज़ हमको वहाँ पर मदद करेगा। इतना सा ध्यान में रखना है। और एक छोटा सा बात ध्यान में रखना है कि हमेशा यह जो है परावर्तन के नियम का पालन करती है। अब देखिए कि कोई रे इस तरह से आया और यह जो है आपका ये क्या हो गया, अभिलंब हो गया। चूँकि केंद्र सी है, वक्रता केंद्र सी है, तो अभिलंब से इधर जितना कोण बनाया उतना ही कोण बनाकर यह परावर्तित भी होगा। इस चीज़ को हमने पिछले क्लास में भी आप लोगों को बताया था। तो यहाँ पर हमेशा ध्यान रखना है क्या है कि यह किरण आरेख जो खींचते हैं हम लोग, किरण आरेख को है ना खींचने में, खींचने में हमेशा, हमेशा है ना परावर्तन के नियम का पालन करना है। परावर्तन के नियम का, नियम का पालन करना है। ओके, पालन करना है। तो अभी कुछ देर पहले बुक से ही हमने आपको दिखाया था, फोटोग्राफ दिखाया था। अब उसके एक एक लाइन को हम डिस्कस करने जा रहे हैं। उसको डिस्कस करने से पहले आपको इसमें से जो पांच पॉइंट मिले हुए हैं, एक, दो, तीन, चार और पाँच, इस पांचों को आप लोग उतार लीजिए। कोई बच्चा यहाँ आकर इस वीडियो को पॉज कर दीजिए, रोक दीजिए, उसके बाद इसको आराम से उतार दीजिए। तो अब आइए हम लोग समझते हैं कि अवतल दर्पण द्वारा बिंब के विभिन्न स्थितियों के लिए बने प्रतिबिंब को समझते हैं। एक अवतल दर्पण लेना है हमको और बिंब को अलग-अलग स्थिति पे रखना है और उसके बाद प्रतिबिंब उसका किस तरह से बनता है, जो कि हमने आपको टेबल दिखाया। आप चाहें तो पेज नंबर एक सौ इक्यासी निकालिए और एक सौ इक्यासी पेज पर जो सबसे ऊपर में जो टेबल दिया गया है, छः गो खाने दिए गए हैं, छः गो रो दिया गया है। उस छवों का किस तरह से बिंब, किस तरह से किरण आलेख बनता है उसके बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं। और इसमें से कोई एक निश्चित रूप से पूछा जाता है। और जैसा कि आपको अभी तुरंत हमने बताया कि बिंब का एक ही पोजीशन स्थिति होता है और प्रतिबिंब के लिए यहाँ पर देखिए, प्रतिबिंब जो कि आपको ठीक से नहीं दिख रहा है तो लिख लीजिएगा, प्रतिबिंब यहाँ पर लिखा हुआ है। प्रतिबिंब यहाँ हम लिख देते हैं, प्रतिबिंब जो है आपका के लिए तीन कंडीशन, एक स्थिति प्रतिबिंब कहाँ पे बनता है, और एक साइज कैसा साइज है उसका, और उसका प्रकृति कैसा है, प्रतिबिंब की प्रकृति कैसा है, ये तीनों चीज़ अध्ययन किया जाता है प्रतिबिंब के लिए। और बिंब के लिए सिर्फ एक स्थिति अध्ययन किया जाता है। स्थिति के बारे में तो हम तुरंत अभी डिस्कस किए हुए हैं, जो आप लिखे भी होंगे कॉपी में। तो सबसे पहला नंबर पोजीशन हम लेते हैं, अवतल दर्पण की ही बात हो रही है, तो ये हमारा क्या हो गया, अवतल दर्पण हो गया। तो पहला हम क्या करते हैं कि बिंब की स्थिति जो है अनंत पे रखते हैं। अनंत पे रखने से क्या होता है, जैसे देखिए कि ये आपका प्रधान अक्ष हो गया, यहाँ पर हो गया फोकस हो गया आपका, उसके बाद सी हो गया, इसके बाद बहुत दूर हम चले आए, कोई ऑब्जेक्ट हम यहाँ पर रख देते हैं, बहुत दूर में रखे हुए हैं किसी ऑब्जेक्ट को, है ना। तो इस ऑब्जेक्ट से जाने वाली समांतर रेखाएं जो होगी वो हमारा हमेशा फोकस से होकर ही गुजरेगी। इस चीज़ को समझ रहे हैं। अब यदि अगर कहीं और से हम ले लें, मान लीजिए कि बॉडी बिंब की स्थिति ये है, अगर हम यहाँ से एक समांतर रेखा ले लें तो यह जो है आपका कहाँ से गुजरेगी, फोकस से होके ही गुजरेगी। तो हमेशा जो है अगर कोई भी वस्तु बहुत दूर में रखा हुआ हो तो उसका इमेज हमको फोकस पर ही प्राप्त होगा। अब क्या होता है कि जैसे मान लिया जाए कि ये पोजीशन इस तरह से, इस तरह से क्या हुआ कि सी से होकर कोई रेखा हमारा गुजर रही है, क्योंकि ये बहुत दूर से आ रहा है तो आते आते प्रधान अक्ष से यह सट जाएगा, सटने के बाद जो है यह फिर वापस इसी से होके जाएगा, तो यहाँ पर ही इसका कटिंग पॉइंट रहेगा और यह जहाँ पर पॉइंट कटता है वहीं पर इसका इमेज बनता है। तो कहने का मतलब कि प्रतिबिंब यानी इमेज की स्थिति कहाँ पर हो जाएगी, फोकस पे हो जाएगी। कहाँ पर हो जाएगी, फोकस पर हो जाएगी, यानी एफ पर जो है इसका इमेज बनेगा। साइज कैसा होगा, बहुत छोटा होगा। कैसा होगा, बहुत छोटा साइज होगा तो आपका। और प्रकृति इसका कैसी होगी, इसकी प्रकृति जो होगी यह वास्तविक वास्तविक होगा, वास्तविक तथा यह आपका सीधा उल्टा प्रतिबिंब बनेगा। कैसा बनेगा? उल्टा प्रतिबिंब बनेगा। यहाँ पर जैसा वस्तु है उसका उल्टा छोटा सा ही बनेगा, लेकिन वह क्या बन जाएगा? आपका उल्टा बन जाएगा। तो ये आपका क्या हो गया, पहला कंडीशन में जब हम अनंत पे रखते हैं। तो दूसरे कंडीशन में हम चलते हैं। दूसरा कंडीशन हमारा कह रहा है क्या कि अब हम सी के ठीक थोड़ा सा पहले रखते हैं किसी वस्तु को। दूसरा कंडीशन में क्या करते हैं कि ये आपका अवतल दर्पण हो गया। क्या किए हम लोग, क्या कर दे हैं यहाँ पर, ये आपका फोकस हो गया और आपका ये सी हो गया। सी के ठीक हम थोड़ा सा पहले रखते हैं। तो सी के ठीक पहले रखने से तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि बिंब की स्थिति जो है सी के परे है, है ना। सी के परे कहने का मतलब सी से थोड़ा सा बाहर है। तो इसका प्रतिबिंब कैसा बनता है इसके बारे में ध्यान से देखिएगा। ये जब समांतर रेखा जाएगी तो हमारा यहाँ से यह परावर्तित होकर इस तरह से गुजरेगा लाइन परावर्तन के बाद। समझ रहे हैं बात को। इसके बाद अगर कोई रेखा इसके सी से होकर गुजरती है, कहाँ से? सी से होकर, सी का पोजीशन हम यहाँ ले लेते हैं, सी से होकर गुजरती है तो ये चला इस तरह से चला। अब ये लौट के किधर जाएगा? तो अभी तुरंत पढ़े हैं कि कोई भी रेखा अगर वक्रता केंद्र से होकर गुजरती है तो वह वापस जो है वक्रता केंद्र से ही होकर होती है। तो यहाँ पर जहाँ पर कटिंग पॉइंट है, ये रेखा कटिंग पॉइंट है यहाँ पर, तो यहाँ पर इसका इमेज बन जाएगा। अगर ये ए बी है तो यह आपका बी चला गया नीचे और ए चला गया ऊपर। ये प्रतिबिंब कैसा बन गया? उल्टा बन गया। और ये वास्तविक है, इसलिए वास्तविक है क्योंकि ये रे जो है एक्चुअल में यहाँ जाती है और परावर्तित होके एक्चुअल में इधर से आती है, वास्तव, वास्तव में ये आती है। ये रे इधर जाती है और वास्तव में ये परावर्तित होकर इधर आती है। तो इस स्थिति में हमारा कैसा प्रतिबिंब बनता है? वास्तविक, यानी कि प्रतिबिंब जो बनता है यह वास्तविक बनता है और यह आपका कैसा बनता है? उल्टा बनता है। उसके बाद साइज इसका कैसा होता है? सिर्फ छोटा साइज होता है, साइज जो है इससे छोटा होता है। और इसका स्थिति क्या होता है, प्रतिबिंब की स्थिति क्या होती है, तो देख लीजिए, प्रतिबिंब सी और एफ के बीच में है हमारा। तो क्या लिखेंगे, सी तथा एफ के बीच में इसकी स्थिति होती है। तो इस तरह से हमारा दूसरा भी कॉलम रेडी हो गया। अब तीसरे के लिए चलते हैं। तो तीसरे को बनाने से, लिखने से पहले अब यहीं पे आप लोग वीडियो को रोकिए और इतना सा उतार लीजिए।
चलिए अब तीसरे नंबर पे हम लोग चलते हैं, है ना। तीसरा नंबर पे हम लोग चलेंगे। तीसरा नंबर में देखिए कहाँ चला आएगा। तीसरे नंबर में हमारा चला जाता है बिंब की स्थिति के बारे में सोचते हैं। अनंत पे है, सी के परे हैं। अब सी पर हम चले आते हैं बिंब को लेकर। बिंब को लेकर कहाँ चले आए? सी पर चले आए। तो ये आपका अवतल दर्पण हो गया। यहाँ पर इस तरह से ये अवतल दर्पण है। उसके बाद ये प्रधान अक्ष हो गया। यहाँ पर हम मान लेते हैं कि सी है और इसके बीच में हमारा एफ है। तो अब यदि इससे समांतर रेखा गुजरती है तो यह जो है परावर्तित होकर क्या होगा कि ये परावर्तित होकर आपका गुजरेगा फोकस से। कहाँ से गुजरेगा? फोकस से होकर गुजरेगा। ये मान लेते हैं एफ है। अब यदि कोई रेखा जो है फोकस से होकर गुजरती है, फोकस से होकर गुजरती है, तो ये क्या हो जाएगी? समांतर हो जाएगी। क्या हो जाएगी? समांतर रेखा हो जाएगी। और ये आपका निश्चित रूप से कटेगा ठीक इसके नीचे, यहाँ पर आकर कटेगा, है ना। तो ये रेखा समांतर हो गई, इधर से रेखा फोकस से होके गई किरण, तो यह आपका समांतर होकर इधर से आती है। तो ये सभी रेखाओं को आप लोग को सीधा सीधा खींचना है, स्केल का यूज करना है, क्योंकि बोर्ड पर स्केल हम यूज नहीं कर सकते हैं, इतना बड़ा स्केल कहाँ से आएगा। तो हम क्या देख रहे हैं कि यह वस्तु ए बी जो था, अब यह ए डैश और बी डैश यानी उल्टा प्रतिबिंब इसका बन गया। तो अगर सी पर रखते हैं किसी वस्तु को अवतल दर्पण के लिए, तो इसकी स्थिति सी पर ही होती है और यह साइज कैसा होता है? समान साइज का होता है। उसके बाद यह कैसा होता है? उल्टा तो होता ही है और वास्तविक होता है। कैसा होता है? वास्तविक तथा उल्टा, उल्टा प्रतिबिंब आपका बनता है। तो ये भी कहानी खत्म हो गया। अब सी के बाद जो है अगला पोजीशन क्या आता है? सी के बाद अगला पोजीशन ये बीच का आता है, सी और एफ के बीच में। तो हम बिंब को कहाँ रखने जा रहे हैं? बिंब को रखने जा रहे हैं सी तथा एफ के बीच में रखने जा रहे हैं। तो इसके लिए फिर हमारा ये चौथा, ये तीसरा इम-, इमेज हो गया आपका, एक दो तीन हो गया, ये चौथा नंबर। अब देखिए तो ये हमारा क्या हो जाता है आपका एक अवतल दर्पण हो गया। इस अवतल दर्पण में हमारा यह प्रधान अक्ष हो गया, प्रधान अक्ष हो गया। तो अवतल दर्पण का इस तरह से कलई किया रहता है बाहर के साइड। अब इसमें क्या करते हैं हम, ऑब्जेक्ट को कहाँ पर रखे हुए हैं भैया, सी और एफ के बीच में रखे हुए हैं। तो अगर समांतर किरण हम ले जाते हैं तो यह निश्चित रूप से कहाँ से होके गुजरती है, फोकस से होके गुजरती है। बात समझ में आ रही है, कहाँ से गुजरती है, यह फोकस से होके गुजरती है। अब यदि हम ऐसा करें कि एक रे जो है हम ऐसे लें कि सी से होके गुजरे, कहाँ से होके गुजरे, सी से होके। थोड़ा सा इसको सीधा कर लेंगे हम लोग इस तरह से, इस तरह से थोड़ा सा मिरर को भी हम बढ़ा लेंगे, है ना, इस तरह से गुजरे। तो सी से होकर जब किरण जाएगी तो यह वापस जो आएगी कहाँ से होके आएगी, सी से होकर ही आएगी। और इसको जरा सा ठीक से सीधा करेंगे आप लोग, ठीक से सीधा करेंगे तो यहाँ पर यह मिलती हुई प्रतीत होगी, मिलेगी, एग्जैक्टली मिलेगी, यानी कि इमेज इसका यहाँ पर बनेगा। अगर यह ए और बी आपका कोई ऑब्जेक्ट है तो इसका इमेज यानी कि कहाँ बना, ए डैश, माफ करेंगे ये उल्टा बन रहा है, बी डैश और ए डैश पर बनता है। तो क्या देख रहे हैं हम लोग, यह बिंब जितना बड़ा है, ऑब्जेक्ट जितना बड़ा है, उससे बड़ा बना है आपका इमेज, जो कि उल्टा बना हुआ है। तो यहाँ पर वास्तविक और उल्टा तो बना हुआ है ही, कैसा इमेज बना हुआ है, वास्तविक तथा उल्टा बना हुआ है। और इसके बाद कैसा बना हुआ है, बड़ा बना हुआ, जिसको आवर्धित कहते हैं। और कहाँ पर बना हुआ है, सी के परे बना हुआ है इसका इमेज, सी के परे इसका इमेज बना हुआ है। तो इस तरह से हम लोग यहाँ पर दिखा सकते हैं। अब देखिए आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इससे कैसे बनता है। इससे मैं आपको कह देगा क्या कि अवतल दर्पण में अगर सी और एफ के बीच कोई वस्तु रखी रहती है तो उसका इमेज कहाँ बनता है, तो उसका इमेज हम कहेंगे, उसका इमेज जो बनता है उसकी स्थिति क्या होती है, सी के परे होती है। तो ये दोनों कंस्ट्रक्शन, दोनों फिगर जो है आप लोग उतार लें और उसके बाद उस बॉक्स में ये दो चीज़ आप लोग बढ़ा भी लीजिए। अब यहीं पे आप लोग को वीडियो को रोक लेना है और इसको इत्मीनान से लिख लेना है, बहुत बढ़िया से लिख लेना है, इसमें गड़बड़ी नहीं करना है। थोड़ा स्केल का यूज करेंगे और चाहे तो आप लोग किताब भी देख सकते हैं, किताब से ही आप लोग इस इमेज को बना सकते हैं। अब हम लोग इसके बाद का पोजीशन को डिस्कस करते हैं। अब यहाँ देखिए सी और एफ के बीच में ऑब्जेक्ट आ गया। अगर ऑब्जेक्ट, कहने का मतलब बीम जो है एफ पर हो, कहाँ पर हो, एफ पर हो, तो एफ पर होने से क्या होता है अब इस पर हम लोग डिस्कस करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग कौन सा दर्पण लेते हैं, अवतल दर्पण लेते हैं। तो अवतल दर्पण हमने ले लिया है। उसके बाद क्या किए हम लोग, ये एफ पर किसी वस्तु को हमने रख दिया।
एफ पर जब समांतर रेखा जाएगी तो यह परावर्तन के बाद जो है एफ से ही होकर गुजरेगी। ये तो नियम ऑलरेडी हमने बताया आपको, एफ से ही होकर गुजरेगी। अब क्या होता है कि अगर यह किरण ऐसे जाए, जाने के बाद यह परावर्तित होकर सी से गुजरे तो निश्चित रूप से यह नर, अ, अभिलंब है। अभिलंब से होकर कोई किरण जाती है तो अभिलंब से ही होकर वापस आती है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये दोनों चले जा रहा है, चले जा रहा है, चले जा रहा है और कहीं मिलने का नाम नहीं ले रहा है। तो इसको हम लोग क्या बोल देंगे, अनंत पर बन जाएंगे। यानी कि अगर एफ पर कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ हो तो प्रतिबिंब की स्थिति क्या होगी आपका, अनंत पर होगा और यह बहुत बड़ा फिगर बनेगा, बहुत बड़ा इमेज बनेगा। यानी कि इसको लिख दो, लिख देंगे बहुत बड़ा इमेज हमारा बनेगा। और यह इमेज कैसा होगा, वास्तविक भी होगा, वास्तविक होगा और यह आपका उल्टा होगा, उल्टा होगा। अभी तक आप लोग वास्तविक उल्टा, वास्तविक उल्टा सुनते सुनते परेशान हो गए होंगे। अब वास्तविक के अलावा भी कोई इमेज होता है तो वो इमेज होता है आभासी इमेज, जिसको हम लोग काल्पनिक इमेज कहते हैं। तो काल्पनिक इमेज एक ही सिचुएशन में बचता है जब हमारा कोई भी बॉडी फोकस और पोल के बीच में आ जाता है। कहाँ आ जाता है? फोकस और पोल के बीच में, यानी कि एफ तथा पी के बीच में अगर वस्तु आ जाए तो उसका इमेज जो बनता है आपका दर्पण के पीछे बनता है, दर्पण के पीछे बनता है। इसको ध्यान से देखिएगा। और यह जो इमेज बनता है बड़ा बनता है, इसी को हम लोग कहते हैं काल्पनिक तथा यहाँ पर सीधा इमेज बनता है। काल्पनिक का दूसरा नाम होता है आभासी। काल्पनिक का दूसरा नाम क्या होता है? आभासी होता है। याद रखिएगा क्या होता है? आभासी। ये फिगर कैसे बनता है? सिक्स नंबर का यह फिगर है आपका कि ये आपका हो गया अवतल दर्पण। उसके बाद हमारा ऑब्जेक्ट का पोजीशन जो है कहाँ पे है? फोकस और पोल के बीच में। इस फिगर को ठीक से बनाइएगा, मिरर को ठीक से बनाना है, है ना, ये अवतल दर्पण को ठीक से बनाना है आपको। अब यहाँ पर कोई वस्तु रखा हुआ है, इससे अगर जो समांतर रेखा जाएगी तो यह निश्चित रूप से कहाँ से होके गुजरेगी? फोकस से होके गुजरेगी। अब यदि यहाँ पर कोई बिंदु सी, कहने का मतलब वक्रता केंद्र है, अब ऐसे रेखा जाए इसका कि यह वक्रता केंद्र से होकर गुजरे, तो ये किरण जब जाएगी, और चूँकि ये वक्रता केंद्र से गुजर रहा है तो जिस रास्ते से जाएगी यह, उसी रास्ते से यह वापस भी आ जाएगी। तो ऐसी स्थिति में हम देखते हैं क्या कि इधर मिलने का कोई चांस नहीं है। तो इसको जब आप आगे के तरफ बढ़ाते हैं, आगे के तरफ बढ़ाते हैं, तो ये कहीं ना कहीं जाके काल्पनिक रूप से मिलती है, दर्पण के पीछे मिलती है, यानी कि काल्पनिक होता है। इसका इमेज क्या होता है? काल्पनिक होता है, है ना, एक्चुअल में नहीं होता है। तो इसीलिए हम इसको काल्पनिक कहते हैं। और इसकी क्या विशेषता है कि यह देखिए सीधा है। कैसा है भैया? सीधा है। देख रहे हैं कैसा बनता है? सीधा बनता है, काल्पनिक बनता है। और यह क्या होता है? बड़ा बनता है। उसके बाद दर्पण के यह पीछे में बनता है। तो इस तरह से छह कंस्ट्रक्शन जो है आप लोग अपनी कॉपी में लिख लिए होंगे, उम्मीद करते हैं इसे भी आप लोग ठीक तरह से अपनी कॉपी में उतार लीजिए। तो अब हम लोग अगला टॉपिक पढ़ेंगे, अवतल दर्पण का उपयोग। तो आइए अब हम लोग समझ लेते हैं कि इस अवतल दर्पण का उपयोग कहाँ-कहाँ किया जाता है। तो अभी आपने इस टेबल को लिखा है, तो इसी में इसका उपयोग छिपा हुआ है। तो सबसे पहला जो उपयोग है यहाँ पे कहता है कि टॉर्च, सर्च लाइट एवं वाहनों के अग्रदीपों में अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है, होता है। तो अग्रदीप क्या हो गया? हेडलाइट। आप देखते हैं ना मोटरसाइकिल में हेडलाइट रहता है, उसके अंदर आप ध्यान से देखिए तो वो जो है अवतल दर्पण के तरह होता है। उसका बल्ब के जहाँ सेट होता है उसका पीछा पीछे जो आपका लगा रहता है बॉडी, जो भी चीज़ लगा रहता है वो अवतल दर्पण के तरह होता है और उसमें चमकदार पेंटिंग किया रहता है जिससे कि प्रकाश जो है पूरी तरह से परावर्तित हो जाए। तो जैसा कि हम लोग देख रहे हैं कि अगर फोकस पर होता है तो अनंत पर जो है इसका इमेज बनता है। तो इसमें क्या होता है कि यह जो आपका ये अवतल दर्पण ये है आपका, इसके बीच में बल्ब लगा हुआ है, इससे प्रकाश यहाँ पर पहुँचती है, यहाँ से पहुँच के परावर्तित होके समांतर हो जाती है, यहाँ पे पहुँच के परावर्तित होके समांतर हो जाती है, बल्ब जला और यहाँ से होके परावर्तित होके समांतर हो जाती है, सामने से भी आपका समांतर हो जाती है, यानी कि लाइट जो है बहुत दूर तक जाती है। तो इसका टॉर्च में भी उपयोग किया जाता है, सर्च लाइट में भी किया जा सकता है, किया जाता है, वाहनों के अग्रदीप में भी किया जाता है, हेडलाइट में भी किया जाता है, ताकि दूर से दूर तक को हम लोग देख सकें। इसी प्रॉपर्टी यानी अवतल दर्पण के इसी प्रॉपर्टी का हम लोग उपयोग करते हैं। ये जो बॉल आपका फिक्स होता है ना, इस तरह से फिक्स होता है कि ये फोकस पे आ जाए। कहाँ पे आ जाए? फोकस पे आ जाए।
तो इस स्थिति में जो है परावर्तित किरण जो होती है हमारा समांतर और बहुत दूर तक चले जाती है, अनंत तक चले जाती है। और इसका उपयोग जो है सेविंग मिरर के रूप में किया जाता है। अब देखिए ये एक लास्ट वाला कंडीशन, ये लास्ट वाला कंडीशन क्या कह रहा है कि अगर हमारा वस्तु कहाँ पर हो, फोकस और पोल के बीच में हो, तो दर्पण के पीछे जो है बड़ा इमेज बनता है। अगर हमारा आ, हम अवतल दर्पण लेके यूज करते हैं तो हमारा जितना थोथना है ना, जितना बड़ा मुंह जितना बड़ा है उससे थोड़ा सा बड़ा अब होके दिखेगा। तो बड़ा होके दिखेगा तो इधर उधर सेविंग करेंगे तो कहीं कोई बाल नहीं छूटेगा, सब बाल बढ़िया से बना लेंगे और बढ़िया से चिकना हो जाएंगे। तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं कि इस अवतल दर्पण का उपयोग जो है सेविंग दर्पण के रूप में भी होता है, समझ गए। इसके बाद देखिए दंत विशेषज्ञ क्या करता है, अवतल दर्पण का उपयोग दांत को बड़ा करके देखने में करता है। अब दांत छोटा छोटा है, उसको बड़ा बड़ा करके देखना है तो वहाँ अवतल दर्पण लगा के वो जो है उसके इमेज को बड़ा करके आराम से उस दांत को देख सकता है कि कहाँ आपके दांत में खराबी है, कहाँ आपके दांत में छेद हो गया है, कहाँ दांत में जो है जर्म्स कीटाणु खेल कूद रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग इसे ठीक तरह से समझ गए होंगे और इसको तो ज़रूर लिख लीजिएगा आप लोग, अवतल दर्पण का कहाँ कहाँ उपयोग होता है इसको आप अपनी कॉपी में ज़रूर लिख लीजिएगा। अब यहीं पे आप लोग वीडियो को रोकिए और इसमें जो भी बचा उचा है, छूटा उटा चीज़ है, आप इसको उतार लीजिए। इसी के साथ इस वीडियो को मैं विराम देता हूँ, इस लेक्चर को। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, जय भारत।